हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे सुपर टेस्टी क्रिस्पी बिल्कुल मार्केट स्टाइल पफ पैटी। बहुत ही आसानी से बनाने वाले हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको लेना है एक कप मैदा। मैदा को छान कर लेंगे, इसमें आपको आधी चम्मच नमक डालना है, साथ में आपको आधी चम्मच अजवाइन इसे हाथ से क्रश करके डालेंगे और घी लेना है मेल्ट करके, इसको भी डालते जाएँगे थोड़ा थोड़ा करके और आपको मसलते हुए इसे अच्छे से आपको बाइंड कर लेना है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इतना बाइंड आपको होना चाहिए, जैसे मुट्ठी बंध रही है और टूट रही है, इस तरह से आपको बाइंड करना है। और फिर आपको थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे आपको मसलते हुए अच्छे से टाइट डो लगाना है, जैसे पूड़ी का लगाते हैं ना, बस उस तरह से आपको लगा लेना है और आपको ढक के रख देना है अच्छे से सेट हो जाए। और फिर आपको पैन लेना है, पैन में थोड़ा सा तेल अप्लाई करना है, इसमें आपको आधी चम्मच जीरे, आधी चम्मच राई और थोड़े से हरी मिर्च कटी हुई और साथ में बारीक चॉप किया हुआ प्याज भी डालना है। और फिर इसे आपको हल्का सौटे करना है। सौटे करना, एक कटोरी मटर डालना है, ढककर पकाना है, जिससे मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो लीजिए यहाँ पे मटर भी सॉफ्ट हो चुकी है। अब फिर आपको उबले हुए चार आलू डालना है, इन्हें हाथ से तोड़ कर डाल दीजिए। आप चाहें तो इन्हें ग्रेटर से भी ग्रेट करके डाल सकते हो, लेकिन जैसी मार्केट में आलू आते हैं ना, अंदर बड़े-बड़े से डले होते हैं, बस उस तरह से बन जाएँगे। तो बस आज हमने आपको इस तरह से डालना है और मसलते हुए आपको आलूओं को भून लेना है। अब इसमें कुछ जाएँगे मसाले, जिससे आलूओं का स्वाद और भी टेस्टी हो जाएगा। तो नमक डालेंगे आधी चम्मच, भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे आधी चम्मच, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। साथ में आपको नींबू का जूस डालना है। अगर आपके पास नींबू का जूस नहीं है तो आमचूर पाउडर भी आप ऐड कर सकते हो। बहुत ही अच्छे से भुंजाई करना है जब तक कि बढ़िया से खुशबू ना आने लगे, क्योंकि मार्केट में जो मसाला होता है ना, बहुत ही अच्छे से भुजा हुआ होता है। हमारा यहाँ पे मसाला भी भुन चुका है। अब इसमें आपको हरा धनिया डालना है और मिक्स करना है। ये एक कटोरी में तीन चम्मच मैदा लेना है, इसकी जगह पे आप कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हो। और आपको इसमें तीन से चार चम्मच मेल्ट किया हुआ घी डालना है और अच्छे से स्मूथ फेंट लेना है, जैसे बैटर होता है ना, बस इस तरह से आपको फेंटना है। ये देख सकते हैं आप। अब चलिए आटे ने भी अच्छे से रेस्ट कर लिया है और इसे देख लेते हैं, ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसे मसल लेते हैं और किचन काउंटर पर रख के इसे आपको अच्छे से मसलते हुए लंबाई का शेप देना है। और चाकू की हेल्प से आपको एक एक इंच के टुकड़े कट कर लेना है और आपको एक लोई बनाना है। इसे आपको मैदा की डस्टिंग करके बेल लेना है, जितना पतला हो सके आपको बेलना है। तो लीजिए हमारी यहाँ पे देखिए रोटी पतली बेल चुकी है मैदा की, आपको उंगलियाँ दिख रही हैं। अब बस इसी तरह से मैंने सभी रोटियों को बेल कर कंप्लीट कर लिया है। तो बस आपको एक रोटी लेना है, इसमें आपको जो मैदा की स्लरी बनाई थी ना हमने घी डालकर, इसको आपको अच्छे से लगा देना है। कंजूसी बिल्कुल नहीं करना, अच्छे से भर भर के लगाना है। अगर आप इस तरह से लगाएँगे तो आपकी जो पैटीज बनेगी ना, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और लेयरदार बनेगी। तो बस आपको एक एक करके रोटी को रखते जाना है और हर लेयर में आपको वही मैदा वाली स्लरी आपको लगाते जाना है।
तो लीजिए, मैंने यहाँ पे लेयर बाय लेयर सारी रोटियों को अच्छे से कवर कर दिया है। अब आपको साइड से रोल करना है, अच्छे से दबाते हुए रोल करना है। इसमें बिल्कुल भी एयर नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल टाइट रोल आपको बनाना है। इसे आपको लंबाई का शेप देना है और आपको एक एक उंगली के हिसाब से आपको नप के कट कर लेना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा लेयर है और मैं नाप के भी आपको दिखा रही हूँ। और फिर आपको एक लोई लेना है और तिरछा प्रेस करना है आपको। इससे क्या होगा, लेयर बहुत अच्छी आएगी। सीधा नहीं, आपको तिरछा ही करना है और एक एक लोई को लेते हुए आपको अच्छे से बेल लेना है। थोड़ा मोटा रखना है, जैसे समोसा की पापड़ी होती है ना, बस उस तरह से आपको बेलना है और आपको स्क्वायर का शेप देना है। इसमें आपको दो से तीन चम्मच आलू वाली स्टफिंग रखना है और दो तरफ से आपको पानी लगाना है और फिर दूसरा कोना उठा के आपको इसे सील कर देना है। अच्छे से सील करना है, नहीं तो आपकी पैटीज तेल में जाते ही खुल जाएगी। तो आप बोलेंगे मैम बताया नहीं है, तो इस तरह से आपको अच्छे से सील करना है जिससे आपकी पैटीज तेल में जाते ही खुले ना। यहाँ पे सभी पैटीज को कंप्लीट कर लिया है। अब चलिए फ्राई कर लेते हैं। तेल को मीडियम गरम रखना है। मैं एक टुकड़ा डालकर दिखा रही हूँ, ये धीरे धीरे से ऊपर उठ रहा है ना, बस इसी तरह से आपको गरम करना है। तेल आपको जैसे समोसा का होता है ना, बस उसी तरह से आपको कंप्लीट करना है। और एक एक करके आप पैटीज को डाल दीजिए और बिल्कुल लो गैस पर धीरे धीरे से इन्हें पकने दीजिए। और बस थोड़ी थोड़ी देर में इन्हें उलट पुलट करके गोल्डन कलर आप कर लीजिए। तो ये देखिए, आप देख रहे हैं मेरी पैटीज में कितनी सारी लेयर दिख रही है। तो बस आप भी इस तरह से बनाइए, बहुत ही क्रिस्पी करारी हमारी पफ पेटीज बनकर कंप्लीट हो चुकी है। तो लीजिए, हमारे यहाँ पे पैटीज फ्राई हो चुकी है और इन्हें डिश आउट कर लेते हैं। तो लीजिए, आपकी मार्केट स्टाइल पफ पेटीज बनकर तैयार हो चुकी है। तो बस आप भी बनाओ, खाओ, एंजॉय करो। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो। Bye bye.